Hello everyone, so good morning. <laughs> आज का वीडियो इतनी इमरजेंसी में शूट करने का रीज़न ये है कि सुबह सुबह किसी का मैसेज आया कि Cara में चेंजेस हुए हैं, तब जाके मैंने भी चेक किया, मुझे खुद नहीं पता था तब तक। So thanks to them Swati Babu, तो उनका रियली थैंक यू, उनकी वजह से आज सबको हेल्प हो जाएगी। चेंजेस क्यों कराए गए हैं उसका रीज़न मुझे अभी नहीं पता चला है। मैंने गाइडलाइंस रीड किए, मैंने सारे सर्कुलर भी देख लिए, लेकिन कहीं पे भी ये मेंशन नहीं है कि चेंजेस क्यों किए गए हैं। ओके, सो जब मुझे कंफर्म पता चलेगा तब मैं आपको बता दूंगी कि चेंजेस क्यों हुए हैं। फ़िलहाल के लिए login करने के लिए password चेंज करना बहुत ज़रूरी है सभी को। तो I guess आपको ईमेल आ ही गए होंगे उसके रिगार्डिंग, लेकिन फिर भी मैं मेरी तरफ से ये कोशिश कर रही हूँ आपको हेल्प करने की। तो मैं password कैसे चेंज करना है वो प्रोसेस अभी आपको इमरजेंसी बेसिस में शूट करके दिखा रही हूँ। अभी फ़िलहाल न्यू चेंजेस में सिर्फ यही एक वीडियो आ पाएगा, बाकी के वीडियो धीरे धीरे डालूंगी जब मुझे कंफर्म पता होगा। ओके, टिल देन आप ये वीडियो देख के एटलीस्ट login कर पाओगे तो आपको आपका वेटिंग लिस्ट नंबर और आपको अगर इमीडिएट प्लेसमेंट का ऑप्शन ओपन हो रहा है और अगर आपका कोई रेफरल आया है वो आपको दिखेगा। और जहाँ तक मुझे पता चला है, मुझे एच एस आर एजेंसी वालों ने जो बताया है तो वो, वो बोल रहे हैं कि शायद इस मंथ एंड तक सारे चेंजेस कंफर्म हो जाएंगे। So hope for the best. तो अभी के लिए सिर्फ ये देख लेते हैं कि login कैसे करना है। ओके, गूगल पे जाके Cara डालेंगे, then click on parents, then resident Indian parents, फिर फॉरगॉट password पे क्लिक करेंगे। देन ये जो पेज ओपन हो गया है, यहाँ पे या तो रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है या तो पैन नंबर, आपको जो ध्यान में होगा, जो कंफर्म पता होगा वो डालिए। रजिस्ट्रेशन नंबर आपने Cara में जब एंटर किया था वो होता है। ओके, सो गेट डिटेल पे डालेंगे, फिर ओटीपी आएगा, हम रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, वो डाल के सबमिट पे क्लिक करना है। देन ये पेज ओपन होगा। यहाँ पे ध्यान से देखिए, अभी आपको नया password डालना है। सो ये, ये जो नोट लिखा है यहाँ पे क्लियरली सब मेंशन है, फिर भी आपको एक बार बता देती हूँ। आठ से पंद्रह कैरेक्टर यानी कि ए टू जेड के लेटर्स होने चाहिए, उसमें से एक लेटर कैपिटल होना चाहिए, एक लेटर स्मॉल होना चाहिए और एक नंबर भी आना चाहिए जो कि ज़ीरो से नाइन के बीच में का ही कोई भी एक नंबर आना चाहिए और एक सिंबल आपको यूज़ करना है कोई भी, जैसे कि एट द रेट, हैश टैग।
सिंबल आप यूज़ कर सकते हो। ओके, इन सबको मिला के आठ या पंद्रह लेटर्स मिला के आप कोई भी एक password तैयार कर सकते हो। ओके, तो फिर वो ऊपर डालना है पहले एंटर password, फिर नीचे डालना है कंफर्म password, फिर सबमिट पे क्लिक कर दीजिए, हो गया आपका password जनरेट। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे दिखाया है capital M small A A hashtag six love you माँ हैशटैग सिक्स लव you. अब ये नया password डाल के आप login कर दीजिए, आपका होम पेज ओपन हो जाएगा। आप वेटिंग लिस्ट नंबर भी चेक कर पाओगे और रेफरल भी देख पाओगे। ओके, ये जो फॉर एग्जांपल का password मैंने अभी यहाँ पे दिखाया है, ये आपको समझ में आना चाहिए इसलिए दिखाया है। ये password मत यूज़ कीजिएगा कोई भी, प्लीज़। Okay, thank you.